नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में Jaiprakash power venture limited stock के बारे में डिस्कस करेंगे। आज jp power ही नहीं, पावर सेक्टर के रिलेटेड टाटा पावर, अडानी पावर और इरेडा जैसे शेयर में भी काफ़ी डाउन ट्रेंड फोर फाइव परसेंट तक की दिखी है। और इस सिनेरियो में अगर टाटा पावर दो ढाई थ्री परसेंट गिरे तो ये बड़ा कंसर्न नहीं है। तो एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से Account Opening करें, वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। आज इस स्टॉक में नियर अराउंड फोर करोड़ के वॉल्यूम है, 45 लाख की बाइंग और वन करोड़ 41 लाख की सेलिंग। रिसेंट की डिलीवरी अगर इस स्टॉक के देखें तो बेटर दिख रहा है, जो टेक्निकल ट्रेंड है वो consolidate negative weekly time frame पे दिख रहा है। लेकिन ये मैं सिंपल चार्ट आपको दिखाऊंगा, ये ट्रेंड अभी भी देखेंगे तो हायर हाई हायर लो का ट्रेंड दिख रहा है और ये रियल ब्रेकआउट आपको 21 के ऊपर के क्लोजिंग पर ही दिखेगा। इसीलिए मैंने कई बार कहा है कि इस लेवल को ब्रेकआउट होने दें, फिर आप 24 या फिर यहाँ मंथली में दिखाऊं तो 24 या फिर देखेंगे तो आप ये वाला टारगेट जो 40 जैसा दिख रहा है वो भी टारगेट आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है, 21 के लेवल का ब्रेकआउट। वीकनेस इसीलिए नहीं कहूंगा क्योंकि हर बार ये अपने सपोर्ट को रिस्पेक्ट कर रहा है, तो मिनिमम प्रीवियस सपोर्ट, ये तो सपोर्ट से रिवर्स, अ, दिख ही रहा है, तो मिनिमम जब तक ये 17 के लेवल को ब्रेकडाउन नहीं करे स्टॉक वीक नहीं है। R S I is around 54। Simple ध्यान रखें, जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं वो 21 के ऊपर ही लॉन्ग करेंगे और जो इन्वेस्टर हैं वो इस जोन में, ये पूरा जो जोन है ये एक अपॉर्चुनिटी है, धीरे धीरे एकुमुलेट करें और इस लेवल के ब्रेकआउट के बाद आप उस एकुमुलेशन वाले स्टॉक के आप, अ, ट्रेंड को मजे ले सकते हैं। तो शॉर्ट टर्म ट्रेडर इग्नोर करें, बने वही रहेंगे जिनका व्यू लॉन्ग टर्म के लिए।